हेलो बच्चों बच्चों आप सभी का मेरे चैनल पर स्वागत है। मैं आज आपको गिरधर कविराय की कुंडलियाँ पढ़ा रही हूँ। यदि आप मेरे चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। तो चलो मैं शुरू करती हूँ। साई सब संसार में मतलब का व्यवहार, जब लग पैसा गांठ में तब लगता को यार, तब लगता को यार, यार संग ही संग डोले, पैसा रहा न पास यार मुख से नहीं बोले। कह गिरधर कविराय जगत यही लेखा भाई, करत बेगर्जी प्रीति यार बिरला कोई साई। तो सबसे पहले मैं आपको इस कुंडली के कठिन शब्द बता देती हूँ, देख लीजिए। गांठ का मतलब होता है जेब या पॉकेट। बेगर्जी, बेगर्जी बोलते हैं निस्वार्थ को, जिसमें किसी प्रकार का कोई स्वार्थ ना हो, सेल्फलेस। बिरला मतलब बहुत कम मिलने वाले। यार मतलब होता है मित्र या दोस्त, फ्रेंड। प्रीति, प्रीति का मतलब होता है प्रेम, प्यार या लव। जगत मतलब संसार या दुनिया। लेखा का मतलब होता है रीति या नियम। तो बच्चों ये जो कुंडली है, इस कुंडली में गिरधर कविराय ने जो समाज की रीति है ना उस पर व्यंग्य किया है। इसका क्या मतलब है कि जो सोसाइटी का जो नियम है ना उस पर कमेंट किया है कि किस तरह के लोग अभी सोसाइटी में हो गए हैं, ठीक है। तो पहले मैं आपको इस कुंडली का लाइन बाय लाइन सरल अर्थ बताऊंगी और बाद में मैं आपको इसकी व्याख्या समझाऊंगी। आप वीडियो को लास्ट तक देखिएगा, ठीक है। तो चलो मैं शुरू करती हूँ। साई सब संसार में मतलब का व्यवहार। गिरधर जी लिख रहे हैं कि साई मतलब स्वामी, सब संसार में मतलब मतलब स्वार्थ का व्यवहार करते हैं। इसका क्या मतलब है? वे कह रहे हैं कि संसार में सब लोग स्वार्थी हैं, इस संसार में सब लोग मतलबी है। स्वार्थी मतलब सेल्फिश, कि सब लोग सेल्फिश हैं। स्वार्थ के कारण ही वे आपसे मतलब रखते हैं, स्वार्थ के कारण ही वे आपसे दोस्ती करते हैं, ठीक है। आगे देखो, जब लग पैसा गांठ में तब लग ताको यार। जब लग मतलब जब तक रहता है पैसा, पैसा मतलब मनी, धन दौलत। गांठ में का मतलब है पॉकेट में, कि जब तक आपकी पॉकेट में पैसा रहता है तब लग, यानी तब तक ताको यार, कि तब तक वो आपके दोस्त रहते हैं। यार मतलब दोस्त, तब तक क्या है वो आपके दोस्त बने रहते हैं, वे आपके साथ रहते हैं। जब तक आपके पास पैसा रहता है तब तक वे आपके साथ रहते हैं। तब लग ताको यार, तब तक वे आपके दोस्त रहते हैं। यार संग ही संग डोले, यार मतलब दोस्त, संग का मतलब होता है साथ, कि वे आपके साथ घूमते हैं। डोले मतलब रहते हैं, घूमते हैं, कि वे आपके साथ रहते हैं, वे आपके साथ घूमते हैं।
पैसा रहे ना पास, और जब आपके पास पैसा रहे न, रहना न यानी नहीं पास, और जब आपके पास पैसा नहीं रहता है, यार मतलब दोस्त मुख से ना ही बोले। मुख का मतलब होता है मुंह, मुंह से नहीं बोले यानी बोलते हैं, वे आपसे मुंह से नहीं बोलते हैं, इसका मतलब है कि वे आपसे बात करना बंद कर देते हैं, वे आपसे दूर चले जाते हैं। ठीक है, क्योंकि अब अभी आपके पास पैसा नहीं है, इसीलिए जब तक पैसा रहता है वे आपके दोस्त बने रहते हैं, और जब आपके पास पैसा नहीं रहता है वे आपसे दूर चले जाते हैं, वे आपसे दोस्ती तोड़ लेते हैं। ठीक है, आगे देखिए, कह गिरधर कविराय, गिरधर कविराय कह रहे हैं कि जगत यही लेखा भाई, जगत मतलब संसार या दुनिया, यही लेखा का मतलब होता है रीति या नियम। वो कह रहे हैं कि भाई यही संसार का नियम है। संसार का नियम क्या है कि सभी लोग स्वार्थ के कारण दोस्ती करते हैं, सब लोग सेल्फिश हो गए हैं, बिना स्वार्थ के कोई दोस्ती नहीं करता है। करत बेगर्जी प्रीति यार बिरला कोई साई। अब गिरधर जी कह रहे हैं कि करत यानी करते हैं, बेगर्जी मतलब निस्वार्थ, स्वार्थ के बिना, प्रीति मतलब प्रेम, यार मतलब दोस्त, बिरला यानी कोई, कोई बहुत कम लोग, तो साई, तो इसमें कह रहे हैं गिरधर जी कि ऐसे तो अभी बहुत कम लोग होते हैं जो बिना स्वार्थ के आपसे प्रेम करते हैं या आपसे दोस्ती करते हैं, ऐसे बहुत कम लोग होते हैं, नहीं तो सब लोग अभी स्वार्थी हो गए हैं, सेल्फिश हो गए हैं। ठीक है, अब इसका आप व्याख्या देखिए। प्रस्तुत कुंडली में गिरधर कविराय ने समाज की रीति पर व्यंग किया है, व्यंग मतलब कमेंट किया है। कवि कहते हैं कि इस संसार में सब लोग मतलबी या स्वार्थी हैं, बिना स्वार्थ के कोई किसी से मित्रता नहीं करता। मित्रता मतलब फ्रेंडशिप। जब तक मित्र के पास धन दौलत है तब तक सारे मित्र उसके आसपास घूमते हैं। मित्र के पास जैसे ही धन समाप्त हो जाता है सब उससे मुंह मोड़ लेते हैं, मतलब उससे बात करना बंद कर देते हैं। संकट के समय, संकट के समय मतलब प्रॉब्लम में, संकट के समय भी उसका साथ नहीं देते हैं। अतः कवि कहते हैं कि संसार का यही नियम है कि बिना स्वार्थ के कोई किसी से, कोई किसी का सगा संबंधी नहीं होता है। कोई कम ही लोग होते हैं जो बिना किसी स्वार्थ के दूसरों से प्रेम करते हैं अथवा मित्रता करते हैं। आशा करती हूँ आपको समझ में आ गया होगा। धन्यवाद।